हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों आज आप लोगों के लिए जी वीडियो लेके आ चुके हैं factors affecting fixed capital requirement. दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने प्लस टू के एग्ज़ाम्स में देखा था, ट्वेल्थ कॉमर्स, तो उसी के बेस पे ये वीडियो बनाई जा रही है। पर अगर आपको ये क्वेश्चन किसी और क्लास में, यानी कि अगर आप बीकॉम कर रहे हैं या और किसी क्लास में है तो देखने को मिल सकता है, तो आप ये मटेरियल लिख सकते हैं इफ़ आपका क्वेश्चन ये है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि हमारा ये क्लास है तो हम ये लिख सकते हैं या नहीं। सो यस, आप लोग लिख सकते हैं, बस आप लोगों को अपने क्लास के क्वेश्चन के मार्क्स के अकॉर्डिंग मटेरियल को अरेंज करना है। जैसे ये क्वेश्चन मैंने फोर मार्क्स के अकॉर्डिंग बनाया है, तो अगर आपका सिक्स मार्क्स के अकॉर्डिंग है तो आपको वन टू टू पेज और इंक्लूड करने पड़ेंगे। अगर फिफ्टीन मार्क्स के अकॉर्डिंग है तो फोर पेजेस और इंक्लूड करने पड़ेंगे। सो अकॉर्डिंग टू दैट। और अगर आपको किसी क्वेश्चन पे वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And friends one more thing, video start करने से पहले जिनको भी इस क्वेश्चन के नोट्स चाहिए, नोट्स का लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आपको, आप लोग वहां से जाके नोट्स ले सकते हैं जिनको चाहिए। ठीक है, तो वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहले टॉपिक को समझ लीजिए, अगर आपको लगे कि आपको समझ आ रहा है तो आप लोग नोट्स जाके ले सकते हैं। क्वेश्चन क्या है, factors affecting fixed capital requirements. Fix capital क्या है? Fix capital is the capital that is used buying fixed assets that are used for a longer period of time. Fixed capital वो कैपिटल होती है जिसका यूज हम लोग फिक्स एसेट्स को बाय करने के लिए करते हैं, जो कि लंबे समय के लिए हमारे पास रहने वाले होते हैं फिक्स एसेट्स, उनको बाय करने के लिए जिनका यूज़ हम करते हैं। ठीक है जी। Time in the business, the assessee are not mean for resale. इसका, ये एसेट्स जो होते हैं ना, ये इनका ये नहीं होता कि इनको हमने फ्यूचर में जाके सेल रीसेल कर देना है, नो। ठीक है जी, तो ये सेल नहीं कर सकते हम। फिक्स कैपिटल हमारी कंपनी के जो ये एसेट्स है ना, वो कहलाते हैं। ये सिंपल वर्ड्स में बोला जाए तो fix capital refers to capital जो हम लोग अपने कंपनी के एसेट्स को बाय करने के लिए अपनी कैपिटल इन्वेस्ट करते हैं ना, उसको बोलते हैं फिक्स कैपिटल। वो हमारी एक तरह से फिक्स है। एक बार हमने मशीनरी वगैरह खरीद ली, उसको हम बार बार चेंज थोड़ा करेंगे कंपनी को। ठीक है जी, तो it stay in the business for a longer period almost permanently. तो ये बिजनेस में परमानेंटली होते हैं, लंबे समय के लिए होते हैं। अब इसकी एक एग्जांपल ले सकते हैं, जो कैपिटल्स हमारे बिजनेस में यूज़ होती है परचेज करने के लिए। हमने कोई लैंड परचेज किया, अब अगर हमने बिजनेस करने के लिए एक जगह खरीदी है तो बार बार जगह थोड़ा बदलते रहेंगे, आसान थोड़ा जगह खरीदनी। तो लैंड, कोई बिल्डिंग, कोई फर्नीचर खरीदा, कोई प्लांट एंड मशीनरी खरीदी, तो इनको हम बार बार बदल नहीं सकते। एक बार अगर हमने उस चीज़ को ले लिया तो वो काफ़ी लंबे समय तक चलेगी, कोशिश यही होती है कि परमानेंट रहे, ठीक है, उसका पूरा ध्यान रखा जाता है। तो such capital is required usually at the time of establish a new company. So ऐसी कैपिटल की कब ज़रूरत पड़ती है? जब हम लोग एक नई कंपनी इस्टेब्लिश करते हैं। एग्जिस्टिंग कंपनी में भी हम लोग ऐसी कैपिटल का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हमने बिजनेस को एक्सपेंड करना है, बिजनेस की डेवलपमेंट करनी है या री-, रिप्लेस करना है कंपनी के इक्विपमेंट्स यानी कि मशीनरी वगैरह को, तो तब हमें इतनी कैपिटल की, ह्यूज कैपिटल, ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है। So that is a fix capital, ठीक है जी। अब हमें पता चल गया फिक्स कैपिटल क्या है। अब आपको क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं हमारे फिक्स कैपिटल को। ध्यान से सुनना, बहुत आसान है क्वेश्चन। पहला क्या है, हमारे बिजनेस का नेचर। अगर हमारा बिजनेस किस नेचर का है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है एक कंपनी की फिक्स कैपिटल को। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ और पब्लिक यूटिलिटीज़, दो कंपनीज, एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ और एक public utilities, have huge amount of fund to acquire capital assets. इनका ह्यूज अमाउंट ऑफ फंड्स होता है फिक्स एसेट का। हील अगर इन दोनों के बदले ट्रेडिंग में देखा जाए, अब देखो कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उसको पहले एक जगह खरीदनी पड़ेगी, फिर उसमें मशीनरी वगैरह लगेगी, सब कुछ लगेगा, तब जाके वो लोग एक बिजनेस खड़ा कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा कैपिटल लगेगी। पर वहीं हमने स्टॉक मार्केट करनी है या कोई ट्रेडिंग कर वगैरह व्यापार करना है, बिजनेस करना है, इसमें ह्यूज इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, इसमें सिर्फ हमें स्टॉक बाय करना है, तो हम लोग कर सकते हैं ट्रेडिंग वगैरह। अगर हमने फिक्स एसेट्स में करना है तो इसमें हमें कुछ फालतू के खर्चे करने की ज़रूरत नहीं होती, तो इसमें नॉट नीड ह्यूज इन्वेस्टमेंट, ठीक है जी। ये डिपेंड करता है कि बिजनेस का नेचर क्या है, कौन सी चीज़ का बिजनेस कर रहे हो आप लोग। घर बैठे आजकल आपको पता है ना, कुछ लोग हैं दुकानों पे बेच रहे हैं, उन्होंने पहले दुकान खोल ली है तभी बेच रहे हैं, दुकान पे पैसे लगाए हैं। पर कुछ लोग हैं जो घरों पे ही माल डाल रहे हैं और उसको बेच रहे हैं, तो वो क्या है, वो ह्यूज इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है जो घर से ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं। आई थिंक आपको क्लियर है। सेकंड, बिजनेस का फ्यूचर में स्कोप क्या है, बिजनेस फ्यूचरिस्टिक है या ऐसे ही है बस चार पाँच दिनों का मेहमान। तो there is a business firms that are form to carry on production और distribution on a large scale. यहाँ पे ऐसी बहुत सारी बिजनेस की फर्म्स हैं जो लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं, पर कुछ बिजनेसेस ऐसे हैं, such businesses would require more amount of fixed capital. और जो ऐसे बिजनेसेस हैं ना जो कैरी करती हैं प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन को लार्ज स्केल पे, उनको ऑब्वियस सी बात है फिक्स्ड कैपिटल की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती होगी, more amount of fixed capital. तो ये डिपेंड करता है कि बिजनेस कौन सा है, ठीक है ना। नॉर्मल बिजनेस कर रहे हो आप, बिजनेस का फ्यूचरिस्टिक स्कोप कितना है और कितना नहीं है, कितने आपको ऑर्डर्स आ रहे हैं एडवांस में, बिजनेस का साइज क्या है आपके, कितना बड़ा बिजनेस है, बहुत, अ, ज़्यादा है या छोटा सा बिजनेस कर रहे हो आप। वेयर अ बिजनेस की जो फर्म है कि वो कितना लार्ज स्केल्स के ऑपरेशंस को कैरी कर सकती है। आपका बिजनेस, जैसे कि आपको ऑर्डर तो पचास लाख का आ रहा है पर आपकी कंपनी दस प्रोडक्ट्स को क्रिएट करने के लिए भी कैपेबल नहीं है, बिजनेस का साइज़ कितना है, ठीक है। ये तो नहीं है बिजनेस फ्यूचर में वहाँ जाने वाला, पर अब आपके पास अभी के लिए क्रिएट करने के लिए स्पेसेस ही नहीं है।
तो size, where a business firm is set up to carry large scale operations, क्या बिजनेस बड़े बड़े ऑपरेशंस को हैंडल कर सकता है? जो हमने खड़ा किया है उसका साइज़ क्या है बिजनेस का, हमने उसको छोटा शुरू किया है तो छोटा ही रखना है या उसको बड़े लेवल पे लेके जाना है? तो वैसे बड़े लेवल पे लेके जाएंगे तो its fix capital requirements are likely to be high. अगर हमने उसको छोटे बिजनेस को बड़े लेवल पे लेके जाना है तो फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट्स भी तो हाई होएंगी ना। अगर हम उसको ऊंचा लेके जाना चाहते हैं तो हमें पैसे लगाने भी पड़ेंगे। So it is because most of their production process are based on automatic machines. So अगर हम किसी बिजनेस को लार्ज स्केल पे ऊंची डेवलपमेंट पे लेके जा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है हर एक प्रोडक्ट को हम हाथ से तो बनाएंगे नहीं, ऑटोमेटिक मशीन्स और इक्विपमेंट लगेंगे जिसमें खर्चा बहुत आएगा। तो यही फैक्टर्स हैं, बिजनेस का साइज़ क्या है वो भी इफेक्ट करता है। अगर ब-, छोटा सा बिजनेस है तो आप लोग हाथ से ही प्रोडक्ट बना लोगे, पर बड़ा बिजनेस है, लार्ज स्केल बिजनेस है तो उसमें आपको मशीनरी वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए खर्चा करना पड़ेगा। उसके बाद आप जो बिजनेस कर रहे हो उसके लिए आपने जो जगह ली है वो आपने उधार पे ली है, ठीक है, लीज पे ली है या रेंट पे ली है, तो उसमें क्या है, ये एक फैक्टर कैसे इफेक्ट करता है। एक अगर एक एंटरप्रेन्योर है, उसने डिसाइड किया है कि वो एसेट एक लेगा लीज पे, उधार पे, एक रेंट पे एसेट लेगा, मतलब मशीनरी एसेट होता है जो ऑन अ रेंट बेसिस, तो लेस अमाउंट लगेगा उसको उसके फिक्स एसेट्स के लिए, उसने क्योंकि किराए पे लिया। अब देखो किसी चीज़ को अगर मशीनरी को बाय करने जाएंगे तो वो दस लाख की आती है, पर वही अगर हमें उसकी ज़रूरत ही कुछ दिनों के लिए, उसके बाद हमें उसकी ज़रूरत ही नहीं है, तो हम उसको क्यों बाय कर रहे हैं, पैसे वेस्ट कर रहे हैं, हम उसको किराए पे भी तो ले सकते हैं ना। तो इसके लिए कम अमाउंट लगेगा, amount of funds for fix assets will needed for the business, less amount. तो फिर ऑब्वियस सी बात है जब हम उसको रेंट पे लेंगे तो उसके लिए हमारा लेस अमाउंट लगेगा, ठीक है जी, उसके लिए हमें कम अमाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये भी डिपेंड करता है कि फैक्टर क्या है, हम लोग उसको उदा-, अ, हमें कितनी देर के लिए उस मशीनरी या एसेट की ज़रूरत है। अगर हमें हमेशा के लिए वो मशीन चाहिए तो, तो वो अच्छा है कि हम अपनी बाय करें, पर हमें सिर्फ पाँच दिन के लिए कोई मशीन चाहिए और उसको हम बाय करने जा रहे हैं दस लाख रुपए लगा के, that is not good for our business. So please ये चीज़ों का ध्यान रखें जब आप लोग बिजनेस करें इन फ्यूचर। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि इकोनॉमी में ट्रेंड क्या चल रहा है, ये भी फैक्टर बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है कैपिटल में। अब इकोनॉमी में कुछ और चल रहा है, आप कुछ और ही बे-, अ, सेल कर रहे हो तो वो तो नहीं चलेगा ना। तो if the future of the company, if the future of the company is estimate anticipated to be bright, it gives green signal. तो ये क्या है, ये हमें ग्रीन सिग्नल देगा बिजनेस को। देखो ध्यान से सुनना है यहाँ पे, इफ अगर जो कंपनी का फ्यूचर है वो एंटिसिपेटेड है कि ब्राइट है, हमें दिख रहा है कि ब्राइट है, तो वो हमें एक तरह से ग्रीन सिग्नल देगा कि बिजनेस जो है एंटरप्रेन्योर्स को कैरी आउट करना चाहिए, आगे उस बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहिए, बिजनेस को, फर्म को, खुद को, ठीक है। तो उसको एक्सपेंड करने के लिए उसको लार्ज अमाउंट की ज़रूरत भी पड़ेगी, large amount of funds are invest, तो उसको लम-, लार्ज अमाउंट भी फंड्स भी इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। तो ये देखना है कि बिजनेस का ट्रेंड क्या चल रहा है इकोनॉमी में, जो उन्होंने बिजनेस हमने स्टार्ट किया है वो हमारी इंडस्ट्री हमारी इकोनॉमी में चलेगा या नहीं चलेगा। मैंने बारह महीने वाला काम शुरू किया है या छः महीने वाला काम शुरू किया है। सर्दी छः महीने छः महीने गर्मी के रहती है तो वो सीज़न के अकॉर्डिंग सामान बिकता है। तो वही ट्रेंड ट्रेंड इन इकोनॉमी उसी के हिसाब से खर्चा कर, करना चाहिए। जैसे अभी गर्मी आ रही है, आगे गर्मी आनी है ना अभी, तो क्या गर्मी आ रही है तो क्या मैं सर्दी का मटेरियल बेचना शुरू कर दूं आगे अगले महीनों में? नहीं, गर्मी आ रही है तो गर्मी का ट्रेंड फॉलो करूंगी ना मैं, गर्मी का सामान बेचूंगी। तो ये तो है नहीं गर्मी आ रही है और मैं सर्दी का मटेरियल बेच रही हूँ। तो वही है इकोनॉमी में ट्रेंड क्या चल रहा है, ठीक है जी। तो आगे किस चीज़ की नीड बढ़ेगी, गर्मी में गर्म गर्मियों के कपड़ों की नीड बढ़ेगी तो मैं वही बेचूंगी। नेक्स्ट क्या है, पॉपुलेशन में क्या ट्रेंड चल रहा है। पॉपुलेशन जो हमारी जनरेशन है, where the population is increasing, population बढ़ रही है, increasing at a high rate, certain manufacturers find this as an opportunity to expand business. अब देखो पॉपुलेशन दिन बाय दिन बढ़ती जा रही है, ठीक है जी। काफ़ी पॉपुलेशन आप लोग सर्च करना गूगल पे जाके, काफ़ी बढ़ चुकी है। जितनी हमें हमारे पेरेंट्स बताएंगे ना आज के टाइम पे पॉपुलेशन इतनी है, गूगल पे जाके चेक करोगे ना तो उसने कितने करोड़ बढ़ चुकी होगी अब तक के लिए पॉपुलेशन। चेक करना, परसों चौथी एक खबर भी आई थी इसके ऊपर। तो फॉर एग्जांपल जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, इलेक्ट्रिक गुड्स मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, रेडीमेड गारमेंट्स। अब देखो ऑटोमोबाइल जैसे इंडस्ट्री है, पहले मोबाइल किसी किसी के पास होता था, पॉपुलेशन ट्रेंड बढ़ा, आज के टाइम पे सबके पास मोबाइल है, दैट्स पॉपुलेशन ट्रेंड। पहले जो थे इलेक्ट्रॉनिक गुड्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो इंडस्ट्रीज़ में इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स कम थी, आजकल हर कंपनी में इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स हैं। रेडीमेड गारमेंट्स नहीं थे, कपड़े सिलाने के लिए दर्जी के पास जाते थे, अब सिले सिलाए आते हैं। तो क्या है, पॉपुलेशन का ट्रेंड चेंज हो रहा है। तो अब क्या मैं अनसिए कपड़े बेचने लग जाऊं तो क्या मेरी दुकान पे कोई आएगा जल्दी? जिसने लेने ही सिले सिलाए हैं वो मेरी दुकान पे क्या करने आएगा? सो विच नेसेसिटी, अगर हमें पॉपुलेशन ट्रेंड के हिसाब से खुद को चेंज करना है तो इसके लिए हमें ह्यूज अमाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये भी एक फैक्टर है जो इफेक्ट करता है हमारी फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को। तो ये हमारी फिक्स कैपिटल है और हमें कितनी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है जिसकी वजह से हमारी कैपिटल बहुत ज़्यादा खर्च होती है। So that's all about today's video. इसके नोट्स यही वाले आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाके बाय कर सकते हो अगर आप लोगों को चाहिए। बहुत स्मॉल से अमाउंट्स रखती हूँ मैं नोट्स के लिए, सो दैट अगर किसी को कोई वो पे नहीं कर सकता तो कृपया करके वीडियो से देख लिया कीजिए, क्योंकि उन अमाउंट्स का हमें कहीं यूज़ करना है for good work, social work, so इसलिए रखे हैं थोड़े से अमाउंट्स। सो माफ़ी चाहते हैं जिनको भी उससे थोड़ी सी भी दिक्कत है कि अमाउंट क्यों रखा है वहाँ पे, पर मिनिमम अमाउंट है जो हर कोई अफोर्ड कर सकता है, टेन रुपीज़ या फाइव रुपीज़ ऐसे कुछ। सो आई थिंक आप लोगों के लिए इनफ है आज की वीडियो में मटीरियल। आई थिंक आपको अच्छे से समझ आ चुका है ये टॉपिक। सो मिलती है फ्रेंड्स आप लोगों को हम लोग अपनी अगली वीडियो में न्यू टॉपिक्स के साथ।